तो दोस्तों आज है 28 जनवरी 2022 और आज मैं फिर से लेके आया हूं आपके लिए FCS solutions limited का कंप्लीट एनालाइज। अगर आपका इस कंपनी में निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए दोस्तों आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। इस वीडियो में सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस कंपनी में इस वक्त निवेश करना चाहिए कि नहीं। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप बड़ी आसानी से ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले आपको इस कंपनी का फाइनेंशियल क्वार्टर का रिजल्ट एक बार दिखा देता हूँ थोड़ा सा, जिस पे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। ठीक है, हम फाइनेंशियल देखेंगे अभी। तो सितंबर 2021 का यहाँ पे लास्ट रिजल्ट आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं रेवेन्यू, टोटल रेवेन्यू पे यहाँ पे 10% से ज़्यादा यहाँ पे नेगेटिव पे चल रहा है। नेट इनकम आप यहाँ पे देख सकते हैं 101% से ज़्यादा नेगेटिव पे चल रहा है। ठीक है, ईपीएस अर्निंग पर शेयर पे 100% negative, net profit margin 101% negative, operating income यहाँ पे 97%, यहाँ पे सिर्फ कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू पे 17% का प्रॉफिट दिखा रहा है। ठीक है, कैश इन हैंड यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, net cash in net sorry net change in cash वो भी शो नहीं हो रहा है। ठीक है, तो ये कंपनी का शेयर किस क्यों आगे बढ़ रहा है मेरे को अभी तक समझ में नहीं आ रहा है। तो मैं लेके चलूँगा आपको स्क्रीनर डॉट इन पे, जहाँ पे इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे हम बारीकी से हर एक चीज़। उसके बाद दोस्तों अंदाज़ा लग जाएगा कि कंपनी का शेयर हमें आने वाले दिनों में बाय करना चाहिए कि नहीं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं स्क्रीनर डॉट इन पे। शॉर्टकट में आपको बता दूं ये कंपनी आईटी सेक्टर का पेनी स्टॉक है। ठीक है, 1993 में शुरुआत हुआ था इस कंपनी की। तो इसका टोटल अगर आप मार्केट कैप देखेंगे तो 1132 करोड़ का इस वक्त इसका मार्केट कैप है। करंट शेयर प्राइस छः रुपया पचपन पैसा हो चुका है, नौ रुपया बना चुका था इस साल में हाईएस्ट। ठीक है, लोएस्ट बनाया है साठ पैसे के आसपास। इस कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, जिससे हमें पता चलता है कि शेयर का प्राइस महंगा हो चुका है या फिर अभी भी शेयर बाय किया जा सकता है। कंपनी, मैं आपको प्राइस अर्निंग रेशियो वीडियो के अंत में बताने वाला हूँ, बाकी का चीज़ें यहाँ पे हम देख लेते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस कंपनी का बुक वैल्यू इस वक्त एक रुपया पचहत्तर पैसा है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। रिटर्न ऑफ एम्प्लॉय कैपिटल में, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉय में 1.3% का यहाँ पे इजाफा दिखा रहा है। अब रिटर्न ऑफ इक्विटी पे यहाँ पे आप देख सकते हो ओवरऑल यहाँ पे नेगेटिव पर चल रहा है zero point zero four percent. Face value आप देख सकते हैं इस कंपनी का इस वक्त एक रुपये का है। अभी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान रखना है इस कंपनी से, कंपनी में निवेश करने से पहले, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, मैं हर वीडियो में आपको बता चुका हूँ ये सारी चीज़ें, मैं फिर से बता रहा हूँ आपको। तो ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। ठीक है, डेट फ्री होने से कुछ नहीं होता है, आपको बाकी का परफॉर्मेंस भी अच्छा होना चाहिए।
तो इस वक्त सबसे नेगेटिव पॉइंट आपको शो हो रहा होगा यहाँ पे stock is trading at three point seventy four times इस बुक वैल्यू। तो इसका बुक वैल्यू का नंबर्स बढ़ चुका है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो आपको बता देता हूँ। आपने देखा होगा एक ज़माने में इसका शेयर प्राइस बहुत ही महंगा हुआ करता था, ठीक है। उसके बाद इसका शेयर प्राइस लगातार लोअर सर्किट में आने के बाद इसका शेयर प्राइस अभी छः रुपया कुछ है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो उसका सबसे बड़ा कारण यहाँ पे सेल्स ग्रोथ, कंपनी का सेल्स ग्रोथ अभी भी चार परसेंट के आसपास का नेगेटिव है अगर बीते ओवरऑल बीते पाँच साल का देखेंगे तो। तो चार परसेंट का ये नेगेटिव ठीक ठाक है, वो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बाकी का चीज़ें देख लेते हैं। यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग आपको बीस परसेंट के आसपास है, ठीक है। अगर आप टोटल इक्विटी पे रिटर्न देखेंगे बीते तीन सालों में बीस परसेंट के आसपास यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न दिया है। मतलब अगर आपने सौ रुपया डाला था बीते तीन साल पहले तो आपका अस्सी रुपया हो चुका है। तो इस तरह से इक्विटी इस वक्त इस कंपनी में रिटर्न दे रहा है। तो अभी देखते हैं सारा होल्डिंग्स किसने बाय कर रखा है। तो मैं लेकर चलता हूँ आपको शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं शेयर होल्डिंग के पैटर्न पे। यहाँ पे मैंने आपको बताया था 19.65% ऑलमोस्ट 20% के आसपास इसमें प्रोमोटर्स का होल्डिंग है। यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर जीरो हो चुका है इस वक्त, हालांकि गवर्नमेंट का थोड़ा बहुत स्टेक है इस कंपनी में। सबसे अच्छी बात अब तक मुझे यही लगा कि गवर्नमेंट का जितना भी थोड़ा बहुत है स्टेक है इसमें, इस कंपनी में, ठीक है। तो ये एक अच्छी बात है। यहाँ पे 80% से ज़्यादा पब्लिक का होल्डिंग है, लेकिन ये गवर्नमेंट का स्टेक आज से नहीं है, ठीक है। आपको ध्यान रखना पड़ेगा, शुरुआत से ही है गवर्नमेंट का स्टेक, ना ही बढ़ाया है ना ही घटाया। 2019 से आप देख सकते हैं यहाँ पे गवर्नमेंट का स्टेक है। फिर डोमेस्टिक इन्वेस्टर का थोड़ा बहुत निवेश था वो एग्जिट हो चुका है इस वक्त पूरी तरह से। तो ओवरऑल एक रिस्की फंडामेंटल है, पेनी स्टॉक्स वाला प्रॉपर फंडामेंटल है। आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा, पेनी स्टॉक्स बहुत ही रिस्की होता है, आपको डुबो भी सकता है और आपको मालामाल भी कर सकता है, ठीक है। तो चलिए मैं लेके चलता हूँ आपको कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। तो दोस्तों मैं लेके आ चुका हूँ आपको कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न पे। मैं आपको सबसे पहले मैक्स टू मैक्स दिखा देता हूँ, ठीक है। इसका शुरुआत जो हुआ था 2005 में नौ रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस शुरुआत हुआ था। नौ रुपया तक कभी ये शेयर प्राइस गया ही नहीं। उसके बाद लगातार लोअर सर्किट पे लोअर सर्किट जाते जाते ये शेयर एक रुपये पे आ चुका था 2009 में। उसके बाद 2009 में फिर से अपर सर्किट गया दिसंबर 2009 तक, दिसंबर के 2009 के अंत में सात रुपये तक गया, साढ़े सात रुपये तक। उसके बाद फिर से ये सर, शेयर लोअर सर्किट पे 2012 से लेके 2020 तक, 2021 तक लगातार कंसोलिडेटेड जोन पे अपना बिजनेस किया। मतलब इतने साल बिता दिया, 10 साल बिता दिया इसके बीच में, ठीक है। ये शेयर कभी ऊपर ही नहीं आ पाया। फाइनली 2021 में ये शेयर थोड़ा सा अपर सर्किट दिखाया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मतलब ये शेयर लगभग अपनी ऑल टाइम हाई के आसपास जा चुका था। तो मैं आपको इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि देखो ये सिचुएशन ऐसा होता है मैक्स टू मैक्स, आपको दिखा दूँ, ये सब शेयर्स में बाय करने का मौका यहाँ पे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो शेयर अपर सर्किट में चला जाता है उसके बाद यहाँ पे बाय करने का नहीं, यहाँ पे अपना प्रॉफिट बना के एग्जिट होने का प्रॉपर समय होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्स फाइव ईयर में 2000% से ज़्यादा रिटर्न दे चुका है। तो ये शेयर और कितना चलेगा, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हो। और कितना चलेगा, 2000% का रिटर्न दे चुका है पाँच सालों में। तो यहाँ पे जो स्मार्ट इन्वेस्टर वो क्या करता है, यहाँ पे बाय किया हुआ है वो यहाँ पे पूरा एग्जिट होके निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे शेयर्स का वैल्यूएशन भी महंगा हो चुका है, शेयर का प्राइस भी महंगा हो चुका है, हर चीज़ महंगा हो चुका है। यहाँ पे अगर एग्जिट नहीं हो जाएगा वो फिर से कभी ऐसे स्टॉक्स में अपना प्रॉफिट कभी नहीं बना पाएगा, क्योंकि अगर आने वाले दिनों में इसका शेयर प्राइस सस्ता हो गया तो उसको बहुत पछतावा होगा, ठीक है, कि मैंने यहाँ पे क्यों सेल एग्जिट नहीं किया। स्मार्ट इन्वेस्टर वो कभी भी ऐसे मौके पर नहीं रहेगा, वो अपना एग्जिट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको इस कंपनी का अगर लालच देख के कि इतने तेज़ी से रिटर्न दे रहे हैं, फिर भी आप इसमें निवेश करना चाहते हैं इस वक्त, तो आप कम से कम निवेश कीजिए। यहाँ पे इसका वैल्यूएशन महंगा हो चुका है, शेयर का प्राइस कभी भी नीचे आ सकता है, नीचे आ सकता है क्या, ये आ चुका था नीचे। यहाँ पे साढ़े आठ रुपये बनाने के बाद सीधा छः रुपये बीस पच्चीस पैसे पे आके रुका था। एक छोटा सा सपोर्ट मिला है, अगर ऊपर गया तो अच्छी बात है, नहीं तो ये शेयर फिर से अगर नीचे आ गया दोस्तों तो आपको बहुत पछतावा होगा। लॉन्ग टर्म के लिए आप इस वक्त बिल्कुल निवेश मत कीजिए। अगर आपको फिर भी खुजली हो रहा है तो आप कम से कम निवेश कीजिए और स्विंग ट्रेड निवेश कीजिए, ठीक है, स्विंग ट्रेड कीजिए। स्विंग ट्रेड में जब तक ऊपर जाता है तब तक टिके रहिए। एग्जिट होने का कोई आपको क्लू मिलता है यहाँ पे अगर शेयर लोअर सर्किट पे लगाता है तो यहाँ पे तुरंत एग्जिट हो जाइए। पेनी स्टॉक्स इसीलिए बहुत ही रिस्की होता है क्योंकि अगर थोड़ा सा गलत समय पे आपने निवेश कर दिया तो आपको अच्छे कंपनी के शेयर्स भी बहुत ज़्यादा घाटा दे सकता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें ध्यान रखना है। आप किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आप अपनी तरफ से उस कंपनी को पूरा रिसर्च कीजिए, उस कंपनी के फंडामेंटल को एनालाइज कीजिए, उसके बाद स्टॉप लॉस के साथ में दोस्तों निवेश कीजिए। अगर आपके पास, आपके ब्रोकर के पास स्टॉप लॉस का कोई ऑप्शन नहीं है तो आप ऐसे कंपनी से दूर रहिए, आपको नुकसान ही होने वाला है एंड ऑफ द डे, ठीक है। स्टॉप लॉस से आप बच सकते हो लॉस से, अगर स्टॉप लॉस नहीं लगा सकते तो दोस्तों आप ऐसे कंपनी से दूर रहिए। मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपको नुकसान ही देने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।